आज हमारी वीडियो का टोपिक है एक स्ट्रक्चलिस्ट फिलोसफर जिनका नाम है फडिनेंडी सॉस्योर और इस वीडियो में हम इनके जो मेजर कॉंसेप्ट्स हैं उनको डिसकस करेंगे उनको आसान लेंग्वेज में समझने की गोजिस करेंगे तो फडिनेंडी सॉस्योर का जो टाइम था वो 1857 से 1930 तक रहा और ये एक स्विस लिंग्विस्ट और सेमिटिशन और फिलोसफर थे ओल ओवर दा वर्ल्ड में इनको और इनके दूसरे साथी चाल्स आंदरेस पियर्स को ट्वेंटीन सेंचरी लिंग्विस्टिक्स का फाउंडर माना जाता है इसके बाद 1875 में इन्होंने यूनिवस्टि ओफ जैनवा में फिजिक्स और कैमस्ट्री की पढ़ाई की इसके बाद में वो लिब्जिग यूनिवस्टि में 1876 में इन्होंने कई सारी लेंग्विज की स्टड़ी की इसके बाद में इंट्रेस्टिंग बात है ये कि इन्होंने 18 मन्थ संस्कृत पढ़ी और ये संस्कृत के टीचर रहे सो ये कुछ चीजे इनकी परसनल लाइफ से जुड़ी थी अब हम बात करते हैं इनके कॉंसेट्स की तो इनके कॉंसेट्स जो है वो स्ट्रक्चलिजम पर बेस है स्ट्रक्चलिजम के बारे में हैं तो इनके कॉंसेट्स पर बात करने से पहले हम जान लेते हैं कि स्ट्रक्चलिजम क्या होता है वैसे इससे पहले वाली वीडियो में हम स्ट्रक्चर के बारे में बात कर चुके हैं कि स्ट्रक्चर क्या होता है आप आई बटन से या description से वो वीडियो देख सकते हैं फिर भी कुछ basic facts जो हैं हम यहाँ पर discuss कर लेते हैं कि structure क्या होता है और यह literature से कैसे related है So what is structure? तो यह तो हमें सभी को पता होगा कि हर एक चीज का एक structure होता है कोई भी चीज एक छोटी से छोटी unit से बनती है और वो unit एक structure बनाकर पूरे चीज को आकार देती है जैसे हमारी body होती है खुद की उसमें सबसे चोटी जो unit होती है वो cells होती है उसके बाद में bones आती है, muscles आती है इस तरह हमारी पूरी body बनती है यह हमारी body का structure है अगर हम बात करें solar system की तो solar system में भी एक structure है structure को follow करती है इस structure में कुछ कायदे और कानून होते हैं जिससे की structure अच्छी तरह से काम करता है तो यह तो बात होई दूसरी चीजों की structure की जो physical word में हम देख सकते हैं लेकिन structuralism in literature इसका क्या मतलब है तो जैसे हमने बात की की structure क्या होता है और इसी तरह literature में भी एक structure और उसके rules होते है एक center होता है उसकी सबसे चोटी unit होती है जो आपस में मिलकर एक structure बनाते हैं और यह structure meaning create करते हैं और इसी तरह language काम करती है जिससे हमारा literature बनता है यानि कि सबसे छोटी जो unit होती है हमारी word होते हैं तो word के बाद में sentence बनते हैं sentence के बाद में paragraph बनता है तो ये structure है इस चीज़ का तो इसी के बाद में meaning create होती जाती है और हमारा text या फिर कहले जी हमारा literature बनता जाता है इसमें बहुत सी अलग-अलग units होती है जो साथ में मिली होती है for example, एक poem को poem उसका structure बनाता है जिसमें rhythm, rhyme, pause, punctuation, meter ये सब अलग-अलग होते हैं और एक साथ काम करते हैं अलग-अलग होने के बावजूद भी ये एक chronology में या एक structure में काम करते हैं तो तभी एक poem possible हो सकती है और it can be said that it analyzes how things get organized into meaningful entities तो सभी चीज़े structure में होती है और यही structure है एक चीज़ को identity या meaning या reality प्रवाइड करता है चलिए देखते हैं कैसे for example, अगर कोई किसी class में teach कर रहा है तो वो एक teacher है और अगर वही इंसान घर पर है तो वो एक teacher नहीं है वो husband हो सकता है father हो सकता है son हो सकता है और इसके अलावा कुछ भी हो सकता है अगर वो hospital में है तो एक doctor हो सकता है patient हो सकता है इन दोनों में से कोई भी हो सकता है और अगर वो vote देने की line में खड़ा हुआ है तो वो एक voter हो सकता है तो इस तरह एक structure किसी भी चीज़ को एक identity provide करता है और ये identity ही reality होती है तो I hope आप समझ चुके होंगे कि literature में structure क्या होता है मतलब एक छोटी unit होती है वो किसी rules के साथ में दूसरी unit के साथ में मिलकर एक sentence बनाती है sentence meaning create करते हैं और उसके बाद में paragraph बनता है और इसके बाद में कोई भी novel poem या कोई भी story बनती है तो यही होता है structureism in literature और अब Ferdinand D. Saussure की theories को discuss करते हैं कि उन्होंने कौन से concept दिये हैं structureism को लेकर के तो सबसे पहला उनका concept आता है signifier and signified यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान लगाने की जरूरत है Saussure ने language को दो parts में divide किया है यह part है signifier और signified जब भी कोई हमारे सामने dog लिखता है या हम dog की बात करते हैं यह word use करते हैं particularly dog का तो हमें पता चल जाता है कि हम किस की बात कर रहे हैं क्योंकि हमारे mind में dog की image आ जाती है जैसे की आपके mind में एक image चल रही होगी dog की तो जो word हमने use किया उसको कहते है signifier और जो image या फिर concept हमारे mind में create हुआ एक image create हुई dog की उसे कहते है signified पहले को कहते है signifier और दूसरे को कहते है signified इस पर हम detail में बात करने वाले हैं यह दोनों एक साथ काम करते हैं जैसे की एक सिक्के के दो पहलू हो या फिर किसी भी sheet औप एक paper के दो sides हो वो दोनों मिल कर sign कहलाते हैं मतलब signifier और signified यह दोनों मिल करके sign कहलाते हैं इसके बाद में वो कहता है की relationship जो होती है इनकी signifier और signified की कोई logical नहीं होती arbitrary होती है arbitrary मतलब इसको किसी वजह से माल लिया जाता है तो ये जो word है dog इसमें dog जैसी quality कुछ नहीं होती क्योंकि इसका कोई particular reason नहीं है कि एक signifier जो हम dog ले सकते हैं अगर कोई उसको use करता है तो वो एक चार पैरो वाला एक जानवर की image create करें हमारे mind में I know ये थोड़ा confusing हो गया चलो इसको आसान बनाते हैं दूसरी languages में हमारे पास में कुछ signifier होते हैं वो same signified को produce करते हैं जैसे कि अब मैं आपके सामने कुछ words बोलता हूँ वो different languages के हैं जैसे कि पैरो इस्पैनिस में और चियन फ्रेंच में काने इटैलियन में होंड जर्मन में आपको कुछ समझ आया मुझे पूरा विस्वास है कि आपको कुछ समझ नहीं आया होगा क्योंकि इन words को आपने पहले कभी use किया नहीं होगा और अगर मैं बोलूँ डोग तो आपके mind में एक दम से डोग की image आ जाएगी क्योंकि हम उस चार पैरो वाले जानवर के लिए डोग word का use करते आ रहे हैं इसलिए ये word हमें उस जानवर की image तक पहुँचा देता है जिसके लिए हम ये word use करते हैं वो word मतलब signifier और जो concept या image signifier trigger करता है वो होता है signified और इन दोनों का जो relation होता है सिर्फ इसलिए है क्योंकि हम एक word को एक ही concept या कहले एक image के लिए बार बार use करते रहते हैं इसलिए ये possible होता है कि dog word जो है means dog signifier जो है वो dog की image create कर देता है हमारे mind में इसलिए ये एक relation में है क्योंकि हम एक word को एक concept के लिए बार बार use करते हैं फरना जो ये signifier है मतलब ये word है और जो उस word के पीछे की meaning है उसकी image है उसका concept है उसका एक दूसरे से कोई relationship नहीं है जैसे अभी आपको याद हो मैंने कुछ words बोले थे दूसरी languages के क्या किसी को लगा कि ये सारे words या signifier एक ही meaning रखते है मतलब ये सब dog के लिए ही use किये जाते है different different languages में मतलब dog को ही in languages में इस थरा बोला जाता है हमें ये इसलिए समझ नहीं आया क्योंकि हम वो words use नहीं करते हम dog use करते हैं और ये dog word हमें dog की image तक पहुँचा देता है और हम समझ जाते हैं कि किस particular जानवर की हम बात कर रहे हैं so I hope आप भी समझ गए होंगे कि signifier और signified किसे कहते हैं simple है word को signifier और word के पीछे की image को जो mind में create होती है उसको signified कहते हैं इसके बाद में वो कहता है जो meaning है किसी भी sign की वो signifier और signified के बीच के relationship से produce नहीं होती जो meaning है वो produce होती है differences से और relationship से इस topic पर भी हम detail में बात करेंगे आगे इसी वीडियो में लेकिन आप बात करते हैं combination और selection पर social के according meaning जो बनती है वो बनती है combination और selection की process पर और ये selections और combination जो हैं वो horizontally access पर हो सकते हैं जिसे syntagmatic कहते हैं या फिर vertically access पर भी हो सकते हैं जिसे paradigmatic access कहते हैं अगर आपको detail में जानना है syntagmatic और paradigmatic के बारे में तो इससे पहले मैंने एक video upload की है roman check option की उसको देखेगा उसमें पूरी तरीके से मैंने detail में बताया हुआ है कि ये सारी चीज़े क्या हैं फिर भी कुछ चीज़े discuss कर लेते हैं ये जो sentence मैंने बोला इसके जो word हैं वो एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं और एक meaning के rate करते हैं हर एक word एक दूसरे से अलग है और एक structure में है मतलब एक rule को follow करता है इसलिए इसको कहते हैं syntagmatic axis of language इसके बाद में अगर paradigmatic की बात करें तो substituting certain parts of the sentence for new parts can also change the meaning for example जैसे मैं बोल सकता हूँ मैंने पहले बोला था Miriam made chicken today और दूसरा sentence मैं ले सकता हूँ Miriam made salad today तो यहां पर हमने क्या किया यहां पर हमने chicken की जगा salad ले लिया तो यह होता है paradigmatic axis जो vertically होता है यानि कि बहुत सारे हमारे पास में words होते हैं उसमें से हमें एक को चुनना होता है और जैसे ही हम उस word को choose करते हैं पूरे sentence की meaning बदल जाती है तो हम यह भी कह सकते हैं कि एक sentence की जो meaning produce होती है वो selection और combination से produce होती है यानि कि पहले वाले sentence में हमने देखा कि किस तरह से combination है उन सारे words का means एक sentence में subject होता है word होती है object होता है ऐसे ही एक subject meaning बनाता है अगर हम कर दें object पहले लियाएं फिर उसके बाद में subject आ जाए तो वो meaning create नहीं करेगा और इसके बाद में दूसरी तरफ paradigmatic में हमने देखा कि हमें words को choose करना होता है उसके बाद में meaning जैसे जैसे हम choose करते जाते हैं वैसे वैसे meaning बदलती जाती है हम कितने भी meaning बना सकते हैं जैसे जैसे हम words को select करते हैं तो meaning बनती है selection और combination से इसके बाद बात करते हैं Ferdinandie Saussure की relational theory of language की वो कहता है कि जो words है वो exist करते हैं दूसरे words की relation पर means words existed in relation to other words और दूसरा ये कि किसी भी word की जो meaning है वो depend करती है दूसरे word की meaning पर तो किसी भी word की जो meaning होती है वो तब बनती है जब हम पहचान पाते हैं words के बीच के differences को फर एक्जामपल चलिए आप ही सोचिए कि cat cat क्यों है और dog dog क्यों है cat इसलिए cat है क्योंकि cat ना तो dog है ना तो bat है ना थो hat है वो cat है इसलिए वो cat है और dog भी ना तो cat है ना hat है ना bat है इसलिए वो dog है sound funny? yes, it's funny but real तो जो cat है वो इसलिए cat है क्योंकि वो दूसरे हर एक word से different है चाहे वो बात करें sound की चाहे वो बात करें लिखने की लिखने में भी वो अलग है और sound में भी वो अलग है और यही unique चीज जो है उसे एक identity provide करती है जिससे कि वो एक meaning create करती है वो real हो जाती है तो किसी भी word की meaning कैसे बनती है according to saucer कि जब वो different हो या फिर opposite हो दूसरे words से ये सारे जितने भी words हैं जैसे cat, bad, head ये सारे के सारे system of language के words हैं और ये सारे जो हैं वो एक दूसरे से related है क्योंकि ये एक system का हिस्सा है एक same system का हिस्सा है और इन में कुछ logic है या फिर ये real है क्योंकि ये एक दूसरे से अलग हैं इसलिए ये real हैं और sense रखते हैं हम कभी भी cat को cat नहीं पहचान पाते अगर दूसरे सारे words जो होते वो cat ही होते just imagine अगर इस दुनिया में सभी का नाम cat है तो जो real cat है वो cat कैसे रह पाएगी उसका हमें दूसरा नाम रखना होगा तब जाके वो cat cat होगी this is the principle of structure of language और जब हम इस structure को जान लेते हैं इन differences को जान लेते हैं तब हम conversation कर सकते हैं जब हम meaning बना सकते हैं हम समझ सकते हैं दूसरों को और दूसरों को समझा सकते हैं क्योंकि हम differences को use करना सीख जाते हैं और इसी से ही meaning को generate किया जाता है इसी का ही एक दूसरा example लेते हैं जो word mother है वो इसलिए mother है क्योंकि वो father नहीं है वो daughter नहीं है वो son नहीं है वो सबसे different है तो वो mother है इसे और अच्छी तरह से समझाने के लिए social जो है train का example देता है कि दो trains ह और दो अलग-अलग stations पर हैं उनमें सभी काम करने वाले एक जैसे होते हैं सभी traveler जो यात्रा करते हैं travel करते हैं वो भी एक जैसे ही होते हैं उन दोनों trains का जो है वो time भी same है और उनका जो है वो color भी same है वो बनाई गई भी same ही material से होती है और ये दोनों train हर एक दिन चलती है एक ही रूट पर चलती हैं तो क्या इन ट्रेंज को इनके कलर से या फिर इन में जो material यूज हुआ है उन से जाना जाता है नहीं इनको जाना जाता है क्योंकि ये एक दूसरे से अलग है इने जाना जाता है इनके time से जो वो चलती है और इनके root से जाना जाता है इसलिए different है जैसे कि word होते हैं वो एक ही structure का हिस्सा होते हैं लेकिन एक दूसरे से अलग होते हैं और उनका काम जो होता है वो अलग होता है इसलिए वो meaning बनाते हैं I hope आपको कुछ थोड़ा बहुत तो idea हो चुका होगा इस theory के बारे में अब बात करते हैं next जो उनका concept है वो है lang and parole का इस particular topic से काफी question बनते है net exam में तो मुझे ये कहने की जरूरती नहीं है कि आप धियान लगा कर सुनिए या समझने की गोशिश करिए आप खुद ये चीज़ी कर लेंगे तो generally हम ये जानते हैं कि किसी भी language में sentence जब हम बनाते हैं तो words को या words को use करने के लिए कुछ तरीके होते हैं कुछ नियम होते हैं कुछ rules होते हैं जिनके according उन words को एक particular तरीके से रखा जाता है तब वो sentence बनाते हैं ये जो rules होते हैं वे बहुत कम change किये जाते हैं ये change नहीं हो सकते तो ये जो rules हैं जिनके according words को use किया जाता है sentence बनाने में meaning बनाने में इसको कहते हैं length और दूसरी तरफ everyday speech जहां पर हम words को use करते हैं particular context में उसको कहते हैं parole तो language refers to the system of language और parole होता है individual utterance the individual use of language मतलब length जो होता है वो system of language होता है और parole जो होता है उस system of language को use करता है मतलब जिस rules और regulation से मैं sentences create कर रहा हूँ meaning create करने की कोशिस कर रहा हूँ आपको समझाने के लिए उन rules और regulation को lang कहते हैं और in lang का यानि कि system का use करके जो मैं language आपको बोल रहा हूँ उसे कहते है पेरॉल इसे और आसानी से समझाने के लिए social ने इसको game of chess से compare किया है कि किसी भी गेम में एक rules और regulation होते हैं जिससे कि उन्हें खेला जाता है उसको कहते है लैंग और जो हमें दिखाए देता है उसको कहते है पेरॉल मतलब जिस rules से वो game खेला जा रहा है जब हम उसे देखते हैं तो उसे कहते हैं पेरॉल तो grammatical rules को कहते हैं लैंग और जो performance होती है उसको कहते हैं पेरॉल I hope आपको clear हो चुगा होगा इसके बाद में बात करते हैं दूसरे यानि के next concept की सिंक्रोनिक और डायक्रोनिक जब कोई ये study करता है कि एक word जो है वो history में जब से history start हुई है यानि कि जब से इनसान ने उस word को use किया है उसने किस तरह से meaning को acquire किया है उसको कहते हैं डायक्रोनिक study लेकिन जब हम देखते हैं कि कोई words किस तरह एक particular time में या किसी भी particular structure में language में अपनी meaning को किस तरह से generate करता है acquire करता है उसको कहते हैं सिंक्रोनिक study मतलब हम history में नहीं देखते एक particular point of time में जब हम किसी word को देखते हैं तो उसे सिंक्रोनिक study कहते हैं और जब हम किसी word को history से लेकर आज तक देखते हैं कि उसने किस तरह कितने meaning change की किस तरह meaning acquire की उसे कहते हैं diachronic study फुर एक्जामपल जब हम एक sentence सुनते हैं किसी भी film के बारे में या फिर किसी भी actresses के बारे में बहुतों को यह पता नहीं होता कि glamour जो word है वो अपने आप में meaning जो है acquire कर चुका है अलग-अलग history में मतलब history में जो glamour word का use किया जाता था वो use किया जाता था which is के लिए means अगर हम इसको starting से यानि कि जब से इसको use किया गया word को तब से लेकर आज तक कि study करते हैं तो हम कह सकते हैं हम dichronic study कर रहे हैं और अगर हम इसको particular language में या particular time यानि कि 2022 में अगर हम इसकी study करें कि 2022 या 1990 से लेकर के अब तक इसने किस तरह से meaning acquire की तो यह होगा हमारा synchronic study अपनी इन theories को आसान करने के लिए एक और example लेते हैं तो suppose करिए आप किसी aliens को अपने यहां पर cricket का match देखने के लिए invite करते हैं और हमें यह पूरा विस्वास है यह पता है कि उन aliens पर cricket का match नहीं आता देखना और नहीं उन्हें उसके rules और regulation का पता है तो वो cricket का match जब आकर के देखते हैं तो उसमें क्या देखते हैं कि कुछ लोग हैं वो जिनके हाथ में बोल है एक के हाथ में कुछ ऐसा है जिससे वो मारते हैं जिससे बैट कहते हैं और कुछ लोग जो हैं उस बोल के बोल को पकड़ने के लिए बार बार भागते हैं बार बार एक आदमी उसको फैकता है और एक ग्राउंड है जिसके चारो तरफ बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं अगर cricket match जो है वो famous है अगर नहीं है तो कुछ लोग है तो उन aliens को इस scene में क्या समझ आया कुछ समझ नहीं आया क्योंकि उनको rules के बारे में नहीं पता तो अब आप क्या करते हैं cricket match के सब rules जो है वो उस aliens को बताते है कि इसी स्था से ये खेला जाता है ये बंदा जो है क्यों बोल बार बार फैकता है क्यों ये उसका हिट करता है और क्यों लोग जो है इसके पीछे भागते है और क्यों ये सारे लोग अपना काम छोड़कर इसको देख रहे हैं ये सारी चीजे आप समझाते हैं कि ये एक important match है इसलिए यहां पर भीड लगी हुई है तो इस तरह जब rules और regulation उसे पता चल गए तब वो जाना कि क्यों ऐसा हो रहा है और ऐसा क्यों हुआ क्योंकि एक structure होता है जो हमें समझना होता है किसी भी चीज़ को समझने के लिए जब उस alien को वो structure समझा गया कि ये सारी चीजे क्यों हो रही है तो उसे समझा गया कि ऐसा क्यों हो रहा है इसकी value क्या है इंडिया पाकिस्तान का match है इसकी क्या value है इंडिया और आस्टेलिया का match है इसकी क्या value है ये सारी चीजे एक structure में काम करती है तब ये उसको समझा गया और तब उसको इसकी value पता चल गई तो किसी भी word की किसी भी चीज की meaning create जब होती है जब हमें पता होता है उसके social उसके political उसके economic structure के बारे में इन सब चीजों के बारे में जब हमें पता होता है तब ही एक meaning create होती है तो अब हम इस वीडियो को summarize करते हैं देखते हैं कि main जो चीज है वो क्या क्या है जो Ferdinand D. Saussure ने बताई है पहला point है arbitrariness means words have no real connection to their meanings or the things they describe मतलब signifier और signified इन दोनों की वीच में कोई relationship नहीं होता किसी भी word की जो meaning होती है वो arbitrary होती है इसके बाता है relationality के words make sense to us for us in their relationality in their differences from other words words are therefore related to each other in the forms of differences and have no absolute value of their own as we have seen above every word is opposite to different from another word and meaning emerge in the differences मतलब हमने अभी बात की थी कि किस तरह से एक word जो होता है वो तभी meaning create करता है तब वो दूसरे word से अलग होता है different होता है एक ही system का part होता है लेकिन अलग होता है एक दूसरे से तभी meaning बनती है इसके बाद में आती है systematicity जो किसी भी language का structure होता है या फिर system होता है वो जब ensure कर लेता है कि हमें वो differences जो हैं वो combination जो हैं वो समझ आ रहे हैं तो हमें जो है वो language आ जाती है हम उसका use करना सीख जाते हैं मतलब जब हम differences का use करना सीख जाते हैं तो हम उस language को सीख जाते हैं तो ये कुछ concept थे कुछ theories थी फडिनेंडी sociology अगर हम बात करें इनकी major works की तो इनका major works जो है वो एक ही है वो है course in general linguistics जो publish हुआ था 1916 में इसको याद रखना है अच्छे से तो friends अगर आपके कुछ doubts हैं अभी भी कुछ रह गया हो तो आप comment box में लिख सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपको पता है क्या करना है Thanks for watching me, have a nice day